नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष और मेरे साथ हैं रालोसपा के राष्ट्रीय महासचिव Madhav Anand जी। इनसे बात करेंगे महागठबंधन के बारे में, चुनाव की तैयारी के बारे में। आपका बहुत बहुत स्वागत है और आपको बहुत बहुत बधाई भी महासचिव बनने के लिए।
श्रीकांत जी, सबसे पहली बात, राष्ट्रीय प्रधान महासचिव हूँ मैं और महासचिव पहले था <clears throat> लेकिन बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे मुबारकबाद दिया। <clears throat> देखिए, महागठबंधन जो है निश्चित रूप से बहुत उम्मीद है महागठबंधन से बिहार की जनता को, और 2020 में निश्चित रूप से जो जिस तरह बिहार की जनता आक्रोश में है <clears throat> नीतीश जी के कुशासन से, नीतीश जी की गलत नीतियों के कारण समस्याएं बहुत ज़्यादा बिहार में है। उस समस्याओं का निदान नीतीश जी विगत पंद्रह सालों में नहीं कर पाए। अब जो है जनसंपर्क यात्रा पे निकले हैं, सरकारी खर्चे पे निकले हैं। मैं आपके माध्यम से माननीय nitish kumar जी से आग्रह करना चाहता हूं, अगर आप बड़े नेता हैं, बिहार की जनता ने आपको पंद्रह साल तक प्यार बनाए रखा, तो आप जरूर जनसंवाद में बिहार की जनता को बताने का काम करेंगे कि आपके गलत नीतियों के कारण लगभग पाँच से दस हजार बच्चे चमकी बुखार के कारण जो है काल के गाल में समा गए। ये बात करनी चाहिए, उनको ये बताना चाहिए कि हाँ वो फेल हो गए शिक्षा व्यवस्था पे, उनको बताना चाहिए लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बिहार में खराब है। आज जो है जितनी सांप्रदायिक दंगे बिहार में नंबर वन पोजीशन पर सांप्रदायिक दंगे के मामले में आ गया है। किस समस्याएं, सृजन घोटाला, बालिका गृहकांड में अगर बड़े नेताओं का यही एक लक्षण होता है कि आप अपनी उपलब्धि की बात तो कीजिए, ठीक है, पंद्रह साल में आपकी उपलब्धि गिने चुने ही होंगे, लेकिन जितनी समस्याएं बिहार को आपने दे दिया, अगर आप बड़े नेता हैं तो जनसंवाद के दौरान बिहार की जनता आपसे सुनना चाहती है।
लेकिन अभी तो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ने भी सड़क निर्माण में बड़ा घोटाला का उजागर किया है और चिट्ठी लिखा है nitish kumar को कि सड़क बनी नहीं और अग्रिम भुगतान हो गया और उसको पचाने की तैयारी।
तो श्रीकांत जी, इलेक्शन का टाइम है, आप जानते ही हैं, इलेक्शन के टाइम में इस तरह की चीज़ें तो माननीय नीतीश जी को भी इलेक्शन लड़ना है। करप्शन तो ऊपर से नीचे तक व्याप्त है, सबको पता है कि
नहीं, बीजेपी क्यों मुद्दा बना रही है करप्शन?
बीजेपी तो करप्शन क्यों नहीं, बीजेपी को भी चुनाव लड़ना है ना, बीजेपी को मुख्यमंत्री का चेहरा नीतीश जी नहीं है पसंद है। मैं आपको कह दूं, भले अमित शाह जी ने बोल दिया, लेकिन वो अंतिम नहीं है। महाराष्ट्र में देखिए क्या हालत है, आपको आप तो वरिष्ठ पत्रकार, आप समझ रहे हैं महाराष्ट्र में क्या पेच फंसा हुआ है। यही अमित शाह जी बोले हुए हैं शिवसेना को कि भाई कि ढाई साल आपकी सरकार, ढाई साल मेरी सरकार, नहीं ढाई साल आपका मुख्यमंत्री होगा। आज शिवसेना उसी बात की राग अलाप रहा है, तो बिहार में भी वही स्थिति होने जा रहा है। बीजेपी कतई जो है nitish kumar जी के चेहरे को एक्सेप्ट नहीं करेगा। और मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूं, अगर बीजेपी nitish kumar के चेहरे पर चुनाव लड़ता है तो नीतीश जी की तो हार होगी ही होगी, उससे बड़ी हार बीजेपी की भी होगी।
महागठबंधन के पास चेहरा कहाँ है, कौन लड़ेगा?
श्रीकांत जी, महागठबंधन के पास चेहरे की तो कमी है नहीं। मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि चेहरे की जहां तक बात है तो निश्चित रूप से मुझे लगता है इस बार बिहार की जनता किसी युवा व्यक्ति को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाने का काम करेगा। उसके लिए भी कांटे बहुत, राह बहुत आसान नहीं होगा, मैं समझता हूँ इस चीज़ को, क्योंकि समस्याएं अनगिनत हैं। बिहार की जनता की अपेक्षाएं बहुत ज़्यादा रहेगी कि जो पंद्रह साल का जो कुशासन रहा है उसको कैसे उससे जैसे निजात दिलाते हैं। लेकिन 2020 में एक नया चेहरा आएगा, युवा चेहरा आएगा और बिहार की जितनी भी समस्याएं हैं उसको निदान करने का काम करेगा।
आप तो महागठबंधन में कितनी टकराहट है, आप देख रहे हैं मांझी ने ऐलान कर दिया महागठबंधन से बाहर होने का, सन ऑफ मलाह कह रहे हैं कि बीजेपी उनकी एक बात मान ले, निषादों को आरक्षण दे दे तो चले जाएंगे बीजेपी के साथ। कहाँ का महागठबंधन? केवल आरजेडी और रालोसपा का गठबंधन?
देखिए, महागठबंधन में जितने भी दल हैं, हम लोग तो कुनबा बढ़ा रहे हैं। आज अभी भी हम लोग का साढ़े ग्यारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आप खुद देखेंगे कि वहाँ मांझी जी भी रहेंगे, मुकेश भाई भी रहेंगे, सीपीआई भी रहेगा, सीपीएम भी रहेगा, कांग्रेस भी रहेगा, आरजेडी भी रहेगा। तो तमाम पार्टियां जैसे और पार्टियां जुड़ रही है महागठबंधन से। और जहां तक एक दो बयान की आप बात कर रहे हैं, देखिए गठबंधन धर्म का पालन तो सबको करना चाहिए मुझे लगता है, और हर पार्टी की, हर पार्टी स्वतंत्र है चुनाव लड़ने के लिए, कोई किसी को रोक नहीं सकता है। मुझे लगता है जितनी भी महागठबंधन में पार्टियां हैं सब जो है लड़ाई लड़ रहे हैं nitish kumar जी से।
लेकिन नहीं, मांझी ने साफ कहा है सिटी पोस्ट से खास बातचीत में कि दलितों को, अल्पसंख्यकों को सभी दलों ने ठगा है, अब हम सबको गोलबंद करेंगे और तीसरा मोर्चा बनाएंगे।
श्रीकांत जी, कौन से जाति समाज के लोगों को नीतीश जी ने ठगने का काम नहीं किया, अभी बता दीजिए। कल भूमिहार समाज के लोगों भी इकट्ठा हुए थे गांधी मैदान में, आपने देखा होगा। कौन से समाज की उपेक्षा नहीं हुई है? मैं दलित भाई की भी बात करता हूं, सवर्ण भाई की भी बात करता हूं, तमाम बार किसी का, किसी को कोई लाभ ही नहीं मिला है। जब विकास ही बिहार में नहीं हो पाया, रोजगार का सृजन नहीं हो पाया, निवेश नहीं आया, कल कारखाने नहीं लगे, तो स्वाभाविक है किसको लाभ मिलेगा। इसीलिए
माधव जी, एक सवाल का जवाब दे दीजिए। सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी आपके महागठबंधन के घटक दल के नेता हैं, जीतन राम मांझी हम पार्टी के नेता हैं, दो नेता कह रहे हैं कि बीजेपी के साथ चले जाएंगे अपनी शर्तों पर, आप फिर भी कैसे इंटैक्ट होने का दावा कर रहे हैं?
अगर नहीं इंटैक्ट है तो अभी तो साढ़े ग्यारह बजे आपको पता चलेगा। अगर मान लीजिए कि वो बीजेपी की तरफ जा रहे हैं तो निश्चित रूप से महागठबंधन के मीटिंग में नहीं आएंगे। अगर महागठबंधन की नीतियों में अगर विश्वास है तभी तो आज आ रहे हैं ना। राम मनोहर लोहिया जी की पुण्यतिथि पे भी आपने देखा, आप भी वहां थे कि सब लोग, माननीय तेजस्वी जी भी लगभग ढाई घंटा जो है सो मंच पे विराजमान रहे।
और मंच से उतरते ही एक दूसरे के खिलाफ आग उगलने लगे।
देखिए वो ठीक है, अब अगर चुनाव उपचुनाव था, उपचुनाव को बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए, ठीक है, लेकिन चुनाव चुनाव होता है, लेकिन तो उस चुनाव के बाद जो परिणाम आए सबने देखा। अगर महागठबंधन मेरा एकजुट रहता तो आज तीन सीट जीते, और अगर महागठबंधन में अगर एक कॉमन कैंडिडेट होता तो हम लोग पांचों का पांचों सीट जीते। इस चीज़ को बिहार की जनता भी समझती है, हम लोग भी समझते हैं, और इसमें कोई बहुत बड़ा अरिथमेटिक तो है नहीं। जितना भी वोट कटा, माननीय मुकेश सहनी जी की पार्टी का छब्बीस हज़ार वोट आया, वहीं अगर छब्बीस हज़ार वोट अगर और आया रहता तो हम लोग की जो विनिंग मार्जिन रहता वो ज़्यादा रहता, तो कहीं नहीं कहीं तो वो तो है ही। लेकिन महागठबंधन सब हम लोग एकजुट रहेंगे। देखिए, समस्या सिर्फ सत्ता की बात नहीं है श्रीकांत जी, आप बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपसे भी बहुत आशा है। बिहार त्रस्त है, बहुत त्रस्त है बिहार। आज बिहार में समस्याएं अनगिनत हो चुकी है। लेकिन पंद्रह साल लंबा वक्त होता है। हम लोग कहते हैं अगर आप ही को पाँच साल का मौका मिल जाए, आप उससे बेहतर काम कर सकते हैं, नई ऊर्जा के साथ आप काम कर सकते हैं। हर व्यक्ति का एक लिमिटेशंस होता है, एक लिमिटेशन जितने उनको बिहार के लिए करना था कर दिया, उनकी सोच अब वहीं सीमित हो चुकी है। अगर अगला पाँच साल देंगे तो मेरा बिहार पचास साल पीछे चला जाएगा। मैं आपके माध्यम से बिहार
चलिए आखिरी सवाल का जवाब, upendra kushwaha की भूमिका क्या होगी?
देखिए, माननीय upendra kushwaha जी की भूमिका बहुत बड़ी है महागठबंधन में, और उनकी भूमिका यही है कि बिहार की जनता को, जनता की जो समस्या है, उन समस्याओं को कैसे जो है सो निदान किया जाए। उस समस्या के निदान के लिए जितनी भी लाइक माइंडेड पार्टी हैं सबको एकजुट करने की हमेशा से कोशिश करते आ रहे हैं। अभी भी लगे हुए हैं कि जितने भी जो विरोधाभासी जो बातें आ रही हैं वो सब नहीं आवें और हम सब लोग साझा प्लेटफॉर्म पे आवें। जहाँ तक कौन मुख्यमंत्री बनेगा, मैं एक ही बात आपको पुनः दोहराना चाहता हूँ, जिसकी संख्या बल ज़्यादा होगी, मैं बहुत अच्छा हूँ, मैं मुख्यमंत्री के लायक हूँ, लेकिन मेरे चाहने से मैं मुख्यमंत्री नहीं बन जाऊंगा। तो स्वाभाविक है, आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे बड़ा कुनबा उसका बड़ा है। अभी भी देखिए बिहार विधानसभा में लगभग बिरासी चौरासी सीट आज आरजेडी के पास है, तो जिसकी संख्या बल ज़्यादा रहेगी।
लेकिन ऐसा भी होता है कि जो आ, पार्टी को 20 सीट आ जाए, 25 भी आ जाए, अगर वो चाहे कि सरकार हम बना सकते हैं, बिगाड़ सकते हैं, तो किंग मेकर की भूमिका में आ जाती है और खुद किंग बन जाती है।
श्रीकांत जी, बिहार का इतिहास रहा है, राजनीतिक इतिहास में ऐसा मैंने नहीं देखा। अन्य स्टेट में आप सही कह रहे हैं कि मैंने इस तरह का देखा, लेकिन इस तरह की सरकारें नहीं चल पाती है। आपने देखा है कर्नाटका में, अभी कर्नाटका का उदाहरण तो आपके पास है। अभी दुष्यंत चौटाला जी के सपोर्ट से बीजेपी सरकार हरियाणा में चला रही है, महाराष्ट्र की भी स्थिति वही है। तो इस तरह की सरकारें नहीं चलती हैं। और बिहार क्या है, राजनीतिक अस्थिरता रहा है हमेशा से बिहार में। तो बिहार में जब भी सरकार बनी है तो एक अस्थिर सरकार बनी।
तेजस्वी यादव nitish kumar से बेहतर मुख्यमंत्री साबित होंगे?
तेजस्वी जी नीतीश जी से बहुत बेहतर इस मुख्यमंत्री साबित होंगे, निश्चित रूप से मैं कहता हूं। मैंने बोला कि एक युवा को जैसे नेतृत्व करने का मौका मिलना चाहिए। क्या कमी है, सारी क्षमताएं उनमें हैं, क्षमताएं किस चीज़ की कमी है उनको? मुझे लगता है कि ऊर्जावान है। और जब वो उप मुख्यमंत्री भी थे तो उनके जो डिपार्टमेंट थे, उनके डिपार्टमेंट में बहुत ज़्यादा काम हुआ था। उनके डिपार्टमेंट के माध्यम से मैं कहना चाहूँ, जितने भी फंड आए थे फंड का यूटिलाइजेशन हुआ था। आज बिहार में क्या समस्या, किसी भी विभाग का आरटीआई डाल के देख लीजिए, फंड अवेलेबल है, फंड का यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। इनके पास नीति नहीं है, सोच नहीं है, नहीं चाहते हैं बिहार के युवाओं को रोजगार मिले। बिहार के युवा यहाँ से पलायन करने के लिए मजबूर हैं। स्वाभाविक है, क्यों नहीं चाहेंगे? अगर वही बच्चे अगर यहाँ रोजगार करने लगेंगे, पढ़ लिख लेंगे, तो एक व्यक्ति पंद्रह साल बिहार का मुख्यमंत्री बन जाएगा? नहीं बना रहेगा। तो इनकी सोच ही गलत है, नीति गलत है, स्वास्थ्य व्यवस्था से लेकर शिक्षा व्यवस्था सबको समाप्त करने का काम किया है। इसीलिए अब वक्त आ गया है श्रीकांत जी, बहुत बड़े पत्रकार हैं, आप भी महागठबंधन को आशीर्वाद दीजिए, आपकी भी आशीर्वाद की जरूरत है। जितनी भी इनकी कुरीतियां हैं, जितनी भी गलत नीतियां हैं, उसको भी आप लोग उजागर करने का काम करें। हम लोग तो संघर्ष के रास्ते पे हैं ही, आप लोगों की भी इतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है।
तो आपने देख लिया madhav anand किस तरह से सत्ताधारी दल यानी nitish kumar के खिलाफ मोर्चाबंदी कर रहे हैं, उनकी घेराबंदी कर रहे हैं, सबसे मदद मांग रहे हैं और सबसे कह रहे हैं कि बिहार को अगर बचाना है, बिहार को अगर बदलना है, तो आप एकजुट हो जाइए सत्ता के विपक्ष में, सत्ता के विरोध में, तभी बात बनेगी। आपको इनके दावे में दम दिखे तो इस वीडियो को खूब शेयर करिए दोस्तों के साथ। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपका सहयोग समर्थन मिल रहा है और पिछले एक साल में साढ़े पाँच लाख लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, दस करोड़ व्यूज मिले हैं चैनल को। यही सहयोग समर्थन आगे भी बनाए रखिएगा। धन्यवाद।